हेलो हाय एवरीवन, इस वीडियो में हम thermal, nuclear and hydro electric power plants करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो जो भी बिजली हम इस्तेमाल करते हैं वो इन सब की हेल्प से आती है। तो देखते हैं ये होते क्या हैं। Thermal power plant जो होता है ये एक ऐसा पावर जनरेटिंग स्टेशन है जहाँ पे कोयला को जलाकर हीट प्राप्त होती है और उस हीट को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट किया जाता है। यहाँ पे thermal power plant में कोयला की जगह बायोमास या फिर वेस्ट मटेरियल का भी इस्तेमाल हो सकता है, जिससे हीट उत्पन्न होती है और फिर बाद में इलेक्ट्रिकल एनर्जी में उसको कन्वर्ट कर दिया जाता है। Nuclear power plant एक ऐसा पावर जनरेटिंग स्टेशन है जहाँ पे न्यूक्लियर एनर्जी को कन्वर्ट किया जाता है इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। न्यूक्लियर एनर्जी कैसे बनती है? एटम का जो न्यूक्लियस होता है उससे रिएक्शंस करा के न्यूक्लियर एनर्जी बनती है। इसको कहते हैं nuclear power plant. Hydro electric power plant में पानी से एनर्जी पानी से एनर्जी कंजर्व करी जाती है, उसके बाद उसको रिन्यूएबल इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट किया जाता है। तो अगर हिस्टोरिकल बैकग्राउंड की बात करें तो होमी जहांगीर बाबा को भाभा को father of nuclear research India में कहा जाता है और आर्किटेक्ट भी इनको बोला जाता है। पहला अगर बात करें कि पहला इंस्टीट्यूट कहाँ पे एस्टेब्लिश हुआ ताकि कुछ रिसर्च करी जाए, तो वो हुआ था Tata Institute of Fundamental Research in 1945 में एस्टेब्लिश ही हुआ था। एंड फर्स्ट प्रैक्टिस की बात करें कि पहला कौन सा कमीशन हुआ, पहला न्यूक्लियर रिएक्टर, तो ये था अप्सरा, इसको भी याद रखना इंपॉर्टेंट है। अगस्त 4 1956 में पहला कंट्री का न्यूक्लियर रिएक्टर अप्सरा कमीशन हुआ। लेकिन ये सिर्फ इंडिया के द्वारा नहीं बनाया गया था, इसको जो न्यूक्लियर फ्यूल था वो सप्लाई किया गया था ब्रिटेन के द्वारा। ठीक है, अगर इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन की बात करें न्यूक्लियर पावर से, तो अक्टूबर 1969 में स्टार्ट हुई जब तारापुर सर्विस में आया। ये भी एक nuclear power plant है। इसके अलावा बात करें जो दूसरा था राजस्थान का, वो भी कनाडा के सहयोग से स्थापित हुआ था। जो पहला थड़ा मारा आया कि हमने स्वदेशी खुद से ही एस्टेब्लिश किया है, तो वो तीसरा था जिसका नाम था कलपक्कम नियर चेन्नई तमिलनाडु में। ये पहला स्वदेशी था। तो जब वर्ल्ड <coughs> जब वर्ल्ड वार चल रहा था तब ज़रूरत पड़ी कि न्यूक्लियर रिएक्टर हमारी कंट्री में भी होनी चाहिए, और जवाहरलाल नेहरू जी की प्रेजेंस में और होमी जहांगीर भाभा की प्रेजेंस में हमारी कंट्री में न्यूक्लियर रिएक्टर आ पाए। अब बढ़ते हैं कुछ इंपॉर्टेंट हाइड्रोइलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट्स देख लेते हैं जो कि इंडिया में हैं। तो टेहरी हाइड्रोइलेक्ट्रिक पावर प्रोजेक्ट ये उत्तराखंड में है, रिवर है भागीरथी नदी के ऊपर है। भाखड़ा नांगल डैम ये हिमाचल प्रदेश में है, सतलुज नदी के ऊपर है, याद रखना इंपॉर्टेंट है। सरदार सरोवर डैम ये गुजरात में है, नर्मदा नदी के ऊपर है। नागार्जुन सागर डैम ये आंध्र प्रदेश और तेलंगाना दोनों में है, कृष्णा नदी के ऊपर है, याद रखना इंपॉर्टेंट है। श्रीशैलम ये आंध्र प्रदेश में है और कृष्णा नदी के ऊपर है, इंपॉर्टेंट है। इदुक्की ये केरल में है और पेरियार नदी के ऊपर है, ये भी इंपॉर्टेंट है, याद रख लेना।
नेक्स्ट बढ़ते हैं, शिवा समुद्र ये कर्नाटक में है और कावेरी नदी के ऊपर है, याद रखना। तीस्ता डैम ये हाइड्रोइलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट ये सिक्किम में है और तीस्ता नदी के ऊपर है। कोयना हाइड्रोइलेक्ट्रिक पावर प्रोजेक्ट ये महाराष्ट्र में है और कोयना नदी के ऊपर है। सलाल की बात करें तो ये जम्मू कश्मीर में है, चेनाब नदी के ऊपर। रंजीत सागर डैम पंजाब में है, रावी नदी के ऊपर। मचकंड डैम ये उड़ीसा में है, मचकंड रिवर के ऊपर। और भी देख लेते हैं इंपॉर्टेंट हाइड्रोइलेक्ट्रिक पावर प्रोजेक्ट, तो एक है देहार हाइड्रोइलेक्ट्रिक पावर प्लांट, ये हिमाचल प्रदेश में है, ब्यास नदी के ऊपर। फिर आता है Nathpa Jhakri hydroelectric power plant, ये हिमाचल प्रदेश में है, सतलज नदी के ऊपर। उरी, इसको याद रख लेना, उरी हाइड्रोइलेक्ट्रिक पावर प्लांट ये जम्मू कश्मीर में है, झेलम नदी के ऊपर। दो तीन बार देखोगे तो याद हो जाएगा। सुवर्ण रेखा हाइड्रोइलेक्ट्रिक पावर प्लांट ये सुवर्ण रेखा नदी के ऊपर है, झारखंड में। Indira Sagar hydroelectric power plant ये नर्मदा नदी के ऊपर है, मध्य प्रदेश में। हीराकुड हाइड्रोइलेक्ट्रिक पावर प्लांट ये महानदी के ऊपर है, उड़ीसा में। फिर आता है पोंग, ये ब्यास नदी के ऊपर हिमाचल प्रदेश में है। चलिए बढ़ते हैं टॉप फाइव जो प्रोजेक्ट है जो चाल जो अभी बनने की कोशिश कर रहे हैं। एक है पार तापी नर्मदा लिंक प्रोजेक्ट गुजरात या महाराष्ट्र में, बीना कॉम्प्लेक्स मध्य प्रदेश में, काली सिंध राजस्थान में, eastern Rajasthan canal project Rajasthan में and Indrapuri reservoir project Bihar में। चलिए बढ़ते हैं अपने क्वेश्चंस पे। पहला क्वेश्चन है, Gorakhpur nuclear power plant is located in which state? Gorakhpur ऊर्जा परमाणु संयंत्र किस राज्य में स्थित है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी, हरियाणा में है ये। आप इसको यूपी से कंफ्यूज नहीं करना, हरियाणा में है ये। तो इसका फाउंडेशन हुआ था 2014 में, कंस्ट्रक्शन बिगिन हो गई है, लेकिन अभी यूनिट भी बन गई है वन एंड टू, लेकिन जनवरी में ये कमीशन, ये 2028 में कमीशन होगा। ये है फतेहाबाद डिस्ट्रिक्ट में, हरियाणा के। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, Vindhyachal thermal power station is located in which state? Vindhyachal thermal power किस राज्य में स्थित है? इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, मध्य प्रदेश में है ये। और भी थर्मल पावर प्लांट देख लेते हैं जो मध्य प्रदेश में है। एक है Amarkantak thermal power plant, Satpura thermal power plant, Sanjay Gandhi ये भी मध्य प्रदेश में है, Shri Singh ji thermal power station Dongaliya ये भी मध्य प्रदेश में है, विंध्याचल थर्मल पावर स्टेशन ये भी मध्य प्रदेश में है, and Singrauli super thermal power station ये भी मध्य प्रदेश में है। एक सिंगरौली जो है वो यूपी में भी है, तो आप इसको कंफ्यूज नहीं करना, ये मध्य प्रदेश में भी है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, Kakrapar atomic power station is located in which state? आपको बताना है ककरापर परमाणु ऊर्जा केंद्र किस राज्य में स्थित है। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, गुजरात में है ये।
देख लेते हैं आगे। तो 1993 में ये ऑपरेट हुआ था और मांडवी, सूरत एंड तापी रिवर के प्रॉक्सिमिटी में ये लाई करता है, गुजरात में है। Kalpakkam atomic power station is located in which state? Kalpakkam परमाणु ऊर्जा केंद्र किस राज्य में स्थित है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी, तमिलनाडु में है ये। और ऑपरेटिंग ईयर 1984 में ये ऑपरेट हुआ था। और भी देख लेते हैं हम न्यूक्लियर पावर प्लांट जो इम्पोर्टेंट हैं। तो देखो एक है कायगा न्यूक्लियर पावर प्लांट, 2000 में कमीशन हुआ था, ये ऑपरेट हुआ था मतलब। एंड देखो बनने में तो बड़ा टाइम लगता है, किसी को पाँच साल लग गए, किसी को छः साल लग गए, किसी को दस साल भी लग गए, लेकिन ऑपरेटिंग तब से जब वो चालू हुआ है तब से वो इम्पोर्टेंट हो जाता है हमारे लिए। तो 2000 में ये कमीशन हुआ था। Karnataka N P C I L and N P C I L की फुल फॉर्म है nuclear power corporation of India limited and Karnataka से है ये। राजस्थान की बात करें, राजस्थान एटॉमिक पावर स्टेशन 1973 में कमीशन हुआ राजस्थान एनपीसीआईएल के द्वारा एंड इसकी कैपेसिटी है 1180। And Tarapur atomic power station Maharashtra में है, इसकी कैपेसिटी है 1400 megawatt. Kudankulam nuclear power plant ये 2013 में स्टार्ट हुआ, तमिलनाडु में है ये। क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, is India's first and largest atomic power station, तो कौन सा है ये? इसका सही उत्तर है option A Tarapur atomic power station. ये पहला इंडिया का पहला कॉमर्शियल एटॉमिक पावर स्टेशन है और थाने डिस्ट्रिक्ट महाराष्ट्र में है। ऑपरेटिंग ईयर 1969, कॉपरेशन था इसका यूनाइटेड स्टेट अमेरिका के द्वारा ही चालू हुआ था। कायगा thermal power plant जो कि कर्नाटक में है, काली रिवर के ऊपर है और ये हेल्प फ्रेंच की हेल्प से बनाया गया था। ऑपरेटिंग ईयर 2000 में बनाया गया था। ऑपरेटिंग ईयर था इसका 2000। Rawatbhata atomic power station कौन से स्टेट में है? तो ये है ऑप्शन सी राजस्थान में है ये। ऑपरेटिंग ईयर 1973 में ही स्टार्ट हुआ था। नेक्स्ट देख लेते हैं Kudankulam nuclear power plant is in which state, तो किस में है ये? ऑप्शन ए तमिलनाडु में है Kudankulam nuclear power plant and operating year 2013 में स्टार्ट हुआ था। Narora atomic power station is looking in which state, तो किस में है ये? तो ये है ऑप्शन डी उत्तर प्रदेश में Narora atomic power station located है। तो Bulandshahr district Uttar Pradesh, operating year था इसका 1991। Which of the following atomic power station is located in Tamil Nadu? पिछली स्लाइड्स में हमने सारे कवर किए हैं और देखे हैं, तो आपको बताना है कौन सा सही है। इसमें से सही हो जाएगा कुडनकुलम न्यूक्लियर पावर प्लांट। 2013 में ऑपरेट हुआ था, हेल्प थी ली थी रसिया की और लार्जेस्ट न्यूक्लियर पावर प्लांट है इंडिया का। Banswara atomic power station is located in, तो ये है ऑप्शन ए, करंट अफेयर का क्वेश्चन है राजस्थान। तो 2022 में शुरू होगा ये पावर प्लांट बनने का काम।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, Jaitapur nuclear power plant is located in which state? तो जैतपुर परमाणु ऊर्जा संयंत्र किस राज्य में स्थित है? तो ये है ऑप्शन बी, महाराष्ट्र में स्थित है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Kakatiya thermal power station is located in. Kakatiya thermal power station किस राज्य में स्थित है? तो ये है ऑप्शन ए, तेलंगाना में ये स्थित है। कमीशन डेट इसकी थी फरवरी 2009। अब कुछ बेसिक फैक्ट देख लेते हैं। तो न्यूक्लियर पावर जो है ये फिफ्थ लार्जेस्ट सोर्स है इलेक्ट्रिसिटी का। यहाँ आप न्यूक्लियर यहाँ हम न्यूक्लियर पावर की बात कर रहे हैं। थर्मल, हाइड्रोइलेक्ट्रिक और रिन्यूएबल सोर्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी के बाद ये पाँचवें नंबर पे आती है। और इंडिया में presently twenty two nuclear power power reactor हैं, सात स्टेट में ऑपरेट हो रहे हैं और इसकी कैपेसिटी है टोटल मिला के six seven eight zero megawatt electric, ठीक है। एटीन रिएक्टर्स उसमें से ऐसे हैं जो प्रेशराइज्ड हैवी वाटर रिएक्टर पे काम करते हैं और जो चार हैं वो लाइट वाटर रिएक्टर्स हैं। Nuclear power corporation of India limited जो मुंबई में है, ये गवर्नमेंट ओन्ड कॉरपोरेशन है इंडिया की, जो रिस्पॉन्सिबल है इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन के लिए थ्रू न्यूक्लियर पावर और एडमिनिस्ट्रेटेड कर करी जाती है department of atomic energy, government of India. Next बढ़ते हैं, Kahalgaon super thermal power station is located in which state? तो कहाँ पे है ये? तो ऑप्शन सी बिहार में है ये। इसी के साथ बिहार के और भी थर्मल पावर स्टेशन देख लेते हैं। एक है बरौनी थर्मल पावर स्टेशन, एक है पतरातू थर्मल पावर स्टेशन, ये दोनों बिहार में है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, Raichur super thermal power station is situated in. Raichur super thermal power station कौन से राज्य में स्थित है? तो ये है ऑप्शन बी, कर्नाटक में स्थित है। Thermal power plant Karnataka में और भी देख लेते हैं। एक है बेलेरी थर्मल पावर स्टेशन, एक है यरमेरस थर्मल पावर स्टेशन, एक है उडुपी thermal power plant. ये सब रायचूर, ये सब कर्नाटक में है, याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, Simhadri super thermal power station is located in the state of. Simhadri super thermal power station किस राज्य में स्थित है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए, आंध्र प्रदेश में है ये। एंड इसके अलावा आंध्र प्रदेश में और एक और है, उसका नाम है रामागुंडम thermal power plant, याद रखना। Which of the following power plants is not located in Gujarat? तो इनमें से कौन सा पावर प्लांट गुजरात में स्थित नहीं है? इसका सही उत्तर है option C, Korba super thermal power plant Gujarat में नहीं है। तो जो Korba super thermal power plant है ये छत्तीसगढ़ का है, ओके, याद रखना। छत्तीसगढ़ के और भी देख लेते हैं। एक है सिपट thermal power plant, एक है Lara super thermal power plant, एक है कोरबा thermal power plant, एक है भिलाई thermal power plant. ये दो याद रख लेना, चारों तो नहीं हो पाएंगे आपको। गुजरात के देख लेते हैं और एक है सिक्का, एक है उकई, एक है मुद्रा, एक है गांधीनगर, बारनकोरी, अकरी मोटा, कच्छ, साबरमती, ये सब गुजरात के थर्मल पावर प्लांट्स हैं। झारखंड की बात करें तो एक है बोकारो thermal power plant, एक है पतरातू thermal power plant, ये झारखंड में है। राजस्थान के थर्मल पावर प्लांट्स को देखें तो एक है छावरा thermal power plant, एक है कालीसिंध thermal power plant, ये राजस्थान में है। कोटा, सूरतगढ़, बरसीनगर, अंटा, रामगढ़, ये सब राजस्थान में है।
West Bengal के थर्मल पावर प्लांट्स देखें तो एक सबसे टॉप पे आता है दुर्गापुर thermal power plant, जिसको यूके की हेल्प से बनाया गया था, इंपॉर्टेंट है। Farakka, Mejia, Kolaghat, Bakreshwar, Durgapur steel thermal power plant ये ये भी वही है। बजबज thermal power plant ये सब वेस्ट बंगाल में है। तमिलनाडु की बात करें तो इसमें से ये दो इंपॉर्टेंट है, Ennore thermal power plant, Mettur thermal power plant ये तमिलनाडु में है। Neyveli thermal power station, Tuticorin thermal power station and I N D Bharat thermal power plant ये सब तमिलनाडु में है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे देखते हैं, which of the given power plant is in Maharashtra. तो इनमें से कौन सा महाराष्ट्र में है? हमने पिछले स्लाइड्स में ये देखा था। इसका सही उत्तर है Koyna hydro electric power plant, option A इसमें सही हो जाएगा। Salal hydro electric power plant is located in which state? तो ये भी हमने देख चुके हैं, तो ये है जम्मू कश्मीर में, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है। तो चिनाब रिवर के तट पर ये लोकेटेड है Salal hydro electric power plant. Next question है, Kali Nadi hydro electric power plant along the river Kali Nadi is in which state? तो किस में है ये? तो ये है ऑप्शन सी कर्नाटक में है Kali Nadi hydro electric power project, river Kali Nadi के ऊपर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Koteshwar dam is situated along which river? Koteshwar बांध किस नदी के किनारे स्थित है? तो ये है ऑप्शन बी भागीरथी नदी के किनारे ये स्थित है। तो उत्तराखंड में ये सिचुएटेड है, स्टेट है उत्तराखंड। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, Loktak hydro electric power plant is in, Loktak hydro electric power plant किस राज्य में स्थित है? तो ये है मणिपुर में। इसका तो आपको लोकटक से ही नजर आ गया होगा, ऑप्शन डी इसका सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, आइडेंटिफाई the incorrect option. तो उसमें चार आपको पावर प्लांट दिए हैं और बताया गया है कि स्टेट कौन से हैं, आपको इनकरेक्ट बताना है कि इनमें से इनकरेक्ट कौन सा है। पहले के सामने दिया है बेलेरी thermal पावर प्लांट के सामने Karnataka, Guru Gobind super thermal power station के सामने पंजाब दिया हुआ है, बक्रेश्वर thermal पावर प्लांट के आगे वेस्ट बंगाल दिया है and Panki thermal power station के आगे राजस्थान दिया है। इसका सही उत्तर है option D, Panki thermal power station Rajasthan में नहीं है। बाकी ये तीनों बेलेरी कर्नाटक में है, गुरु गोविंद पंजाब में है एंड बक्रेश्वर वेस्ट बंगाल में है। तो जो पनकी है वो उत्तर प्रदेश में है, कानपुर डिस्ट्रिक्ट में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Rihand super thermal power plant is located in which state? Rihand super thermal power plant किस राज्य में स्थित है? तो ये है ऑप्शन है उत्तर प्रदेश में स्थित है ये। और, और भी उत्तर प्रदेश के thermal पावर प्लांट देख लेते हैं। देखो एक आता है Anpara thermal power plant, Dadri, Firoz Gandhi, Obra, ये सब उत्तर प्रदेश में है, देख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, Chandrapur thermal power plant is located in which state? Chandrapur thermal power plant किस राज्य में स्थित है? तो ये है ऑप्शन ए महाराष्ट्र में है ये। तो और भी देख लेते हैं महाराष्ट्र के, एक है अमरावती thermal पावर प्लांट, एक है तिरोड़ा thermal पावर प्लांट, एक है खपरे खड़ा thermal पावर प्लांट, एक है Solapur super thermal power plant, एक है Mauda super thermal power plant. ये सब महाराष्ट्र में है, याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is used as moderator in nuclear power plant? तो मॉडरेटर का काम, मध्यस्थ का काम कौन करता है Nuclear power plant में? तो हमने देखा था पिछली स्लाइड में भी, ये है option A heavy water.
हैवी वाटर जो है ये एक्सीलेंट मॉडरेटर है क्योंकि इसकी हाई मॉडरेटिंग रेशियो होता है और लो एब्जॉर्प्शन क्रॉस सेक्शन होता है न्यूट्रॉन का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एन्नोर thermal power plant किस स्टेट में लोकेटेड है? Ennore thermal power plant is located in which state? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए, तमिलनाडु में है ये। तो अपने लास्ट क्वेश्चन पे आ गई, ये क्वेश्चन आपके लिए है, आपको इसका सही उत्तर बताना है। Which of the following is not an atomic fuel? तो plutonium, uranium, thorium, cadmium. I hope इसका आप उत्तर दे पाओगे। इसी के साथ हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you for watching, take care, thank you.